हेलो गाइस, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आप किस तरह से charts को रीड कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि ये हमारी 14 सितंबर की लाइव trade है और इसमें हमने बैंक nifty में 240 प्लस पॉइंट्स कवर किए थे और हमारा यहाँ पे जो स्टॉप लॉस था वो मे बी 20 पॉइंट्स के आसपास का था। ठीक है, अब इस तरह से अगर आपको chart analysis सीखनी है तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस के हिसाब से आती हैं। ठीक है, तो आइए इस वीडियो में हम देखते हैं कि chart reading करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। ओके, तो सबसे बड़ी गलती हम यहाँ पे करते हैं क्योंकि सबको पता है कि अगर chart reading करनी है तो टेक्निकल्स आना चाहिए, बट दूसरी जो सबसे मेन चीज़ है वो है चार्ट को आप किस तरह से फील कर रहे हो। और आपका काम है यहाँ पे वीडियो को पूरा देखना, लाइक करना, और अगर आपको अच्छा लगे तो हमारे साथ आप यहाँ पे Live Stream में भी ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप चैनल पे जाओगे तो आपको Live Stream देखने के लिए मिल जाएगी। आप डिफरेंट डिफरेंट डेज की Live Stream देख के हमें ज़रूर से बताइएगा कि आपको किस तरह से ट्रेड्स लगे। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं और जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब जरूर से करके जाइएगा। अब ये सब समझाने के लिए चीज़ों को मैं जितना सिंप्लीफाई कर सकूँ उतना मैं ट्राई करूँगा। अब फॉर एग्जाम्पल आपको क्या अज्यूम करना है कि आप एक डायरेक्टर हो, आपको काम दिया गया है कि मूवी का सेकंड पार्ट बनाना आपने। अब मुझे आप ये बताओ कि अगर आपने पहला पार्ट नहीं देख रखा है तो क्या आप सेकंड पार्ट बना सकते हो? नहीं बना सकते हो, क्योंकि आपको नहीं पता कि फर्स्ट पार्ट में कौन विलन था, कौन हीरो था, कहाँ पे फाइट हुई थी, कहाँ पे क्या हुआ था, आपको ये सब चीज़ें नहीं पता है। इसके लिए आपको पार्ट वन देखना मैंडेटरी है, ठीक है, ज़रूरी है, क्योंकि आपको पार्ट टू तब ही पता चलेगा, तभी आप बना सकते हो अगर आपको इसके बारे में नॉलेज है। सेम charts में भी सेम चीज़ अप्लाई होती है। आप क्या हो, आप अपने चार्ट के एक डायरेक्टर हो। आपको डायरेक्ट क्या करना है कि कहाँ पे सेलर बैठा हुआ है, कहाँ पे बायर बैठा हुआ है और कहाँ पे फाइट जो है देखने के लिए मिल सकती हैं। अब इतने से पार्ट को देखते हैं। सबसे पहले आप क्या देख रहे हो, मार्केट जो है नीचे आ रहा है और यहाँ पे एक रेंज बना रहा है जिसमें कि फाइट हो रही है। अब नीचे आने का मतलब आपको नहीं पता है कि यहाँ पे एक्चुअल में ये सेलिंग है, ठीक है, क्योंकि मार्केट सेलिंग में भी नीचे आती है, क्योंकि उसमें तो आनी होती है मार्केट नीचे। सेकंड जो है यहाँ पे क्या होता है, अगर मार्केट बाइंग फेज में होता है, बाइंग फेज में एक मार्केट रिट्रेसमेंट करती है, रिट्रेसमेंट के बाद फिर से बाइंग अपना कंटिन्यू करती है। अब इस केस में क्या हो रहा है, मार्केट जो है यहाँ पे नीचे आ रहा है। यहाँ पे देखो क्या आ रहा है, मार्केट नीचे आ रहा है। अब ये पार्ट सेलिंग वाला है या फिर एक रिट्रेसमेंट वाला है, इसके लिए आपको क्या आइडेंटिफाई करने के लिए क्या चीज़ करनी पड़ेगी, आपको हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। आपको ये चीज़ चेक करनी पड़ेगी कि क्या ये सेलिंग वाली है या फिर बाइंग की एक रिट्रेसमेंट है। अब इसके लिए आप क्या करोगे, हिस्ट्री में जाओगे। हिस्ट्री में चले गए हम यहाँ पे। अब हमें यहाँ पे हिस्ट्री में जाके क्या पता चला कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा सेलर बैठा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे बहुत बड़ा सेलर बैठा हुआ है और यहाँ पे क्या है, एक बायर बैठा हुआ है।
दूसरी लैंग्वेज में हम सेलर को क्या बोलते हैं, रेसिस्टेंस बोलते हैं, और बायर को यहाँ पे क्या बोलते हैं, सपोर्ट बोलते हैं। मार्केट जब नीचे आ रही होती है, अब ये क्या बन चुका है, एक लेवल बन चुका है। यहाँ पे अगर आप इसको एक्सटेंड कर दोगे ना, ये एक्सटेंड कर दूंगा इसको मैं। अब हम क्या करेंगे, एक हॉरिजॉन्टल लाइन के थ्रू यहाँ पे चैनल को सेट कर देंगे और इसे डिलीट कर देंगे। तो इस तरह से आपका जो है यहाँ पे लेवल बन जाएगा। और 44,923 का जो लेवल यहाँ पे आपको शो हो रहा है, ये एक रेसिस्टेंस है और 44,000 आपका क्या है, एक सपोर्ट बना। जो हमने ये वाली लाइन बनाई थी ना, ये इसे देख के हमें नहीं बनाई है, ये हमने क्या देख के बनाया है, हिस्ट्री को। अब हिस्ट्री में अगर आप पीछे जाके देखोगे तो यहाँ पे जो है ये एक लेवल, ये एक जो लेवल आपको दिखाई दे रहा है, अब ये क्या है, एक बाइंग जोन है और एक ये सेकंड वाली रेंज बनी हुई है। अब इसे भी अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये पूरा फाइट जोन बना हुआ है। हमें ये पता है कि मार्केट में जो ये साइकोलॉजी लेवल बने हुए हैं, ये सेलर वाला और बाइंग वाला, एक बड़ा मूव तब आने वाला है जहाँ तो मार्केट इसके ऊपर चली जाए, जहाँ तो मार्केट इसके नीचे। ओके, अब देखते हैं यहाँ पे हुआ क्या। थर्टी फर्स्ट अगस्त वाले दिन के मार, मार्केट यहाँ पे क्या करती है, फाइट करती है। फाइट करने के बाद यहाँ पे कैंडल जो है सस्टेन होने की कोशिश करते हैं, बट बायर में इतनी स्ट्रेंथ है कि मार्केट को अगेन से इसी जोन के बीच में ले आते हैं। ओके, अब जैसे ही मार्केट इस पूरी जोन में आ गया तो फिर ये कौन सी जोन में आ गया, ये फिर से फाइट जोन के बीच में आ गया। जैसे ही फाइट जोन के बीच में आया, अब यहाँ पे आप देख सकते हो सेलर जो यहाँ पे चाहते थे कि मार्केट एक बहुत बड़ा मूव देके जाए डाउन साइड में, वो फेल हो गए, उनका जो कॉन्फिडेंस है वो लो हो गया। अब यहाँ पे बाइंग जो है ना, जैसे यहाँ पे ये कैंडल आप देख पा रहे हो, जैसे कैंडल सस्टेन होनी शुरू हो गई है, अब बायर यहाँ पे कॉन्फिडेंस हो गया, बायर का जो है यहाँ पे कॉन्फिडेंस जो है वो बन गया। ओके, अब इसको थोड़ा सा आगे करके देखते हैं। जैसे ही हम यहाँ पे आगे करके देखते हैं तो आपको पता है कि एक बहुत बड़ा मूव जो है यहाँ पे आने वाला है। जब ये ब्रेक हो जाए जहाँ तो फिर नीचे वाला लेवल। अब हुआ कौन सा ब्रेक है, सेलर वाला। सेलर मतलब यहाँ पे एग्जिट कर गया। सेलर ने जैसे ही यहाँ पे पोजीशन को एग्जिट किया, आप एक चीज़ नोटिस करो, क्या उसके बाद एक भी कैंडल यहाँ पे आके रीच करी है? नहीं करी है, है ना, नहीं करी यहाँ पे रीच। यहाँ पे क्या हुआ, उसके बाद एक बहुत ही अच्छा मूव आया अप साइड में। अब देखो यहाँ पे इसके बाद मार्केट बस उठता ही गया, उठता गया, और अब मार्केट यहाँ पे प्रेजेंटली मार्केट अभी इस पूरे जोन में फंसा हुआ है, ठीक है। ये एक पूरा क्या बना हुआ है, एक रेंज बनी हुई है, ठीक है। बट ओवरऑल अगर आप देखोगे तो मार्केट में हुआ क्या है कि जब भी एक बहुत बड़ा लेवल ब्रेक हुआ तो उसके बाद मार्केट ने स्टॉप लॉस हिट ही नहीं किया। तो यहाँ पे क्या करते हैं, बिग प्लेयर्स होते हैं ना, यहाँ पे वेट करते हैं कि मार्केट एक बहुत ही साइकोलॉजी वाला लेवल ब्रेक करे और उसके बाद वो या तो लॉन्ग करने वाले होते हैं या फिर शॉर्ट करने वाले होते हैं, ठीक है। वो उस हिसाब से होता है कि मार्केट का बिहेवियर क्या चल रहा है। अब सेकंड एग्जांपल को अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा सा सेलिंग प्रेशर आया। सेलिंग प्रेशर अगर बहुत ही ज़्यादा फास्ट है, that means कि यहाँ पे एक बिग प्लेयर बैठा हुआ है, राइट। हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे मेंशन कर लेंगे। किस तरह से, यहाँ पे जाके हॉरिजॉन्टल लाइन के थ्रू हम यहाँ पे इसको ड्रॉ कर लेंगे कि यस अगर ये लेवल ब्रेक होता है इन फ्यूचर, ठीक है, इन फ्यूचर अगर ये लेवल आके ब्रेक होता है, यहाँ पे कैंडल सस्टेन होती हैं, तो दैट मीन्स कि यहाँ पे जो भी सेलर बैठा हुआ था इसने अपनी पोजीशन को स्केयर ऑफ किया है और एक बड़ा मूव आ सकता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या है, इसको अगर मैं यहाँ पे आगे कर देता हूँ तो आप एक चीज़ नोटिस करो, जब ये एक रेसिस्टेंस लेवल बना था, ब्लू वाला क्या है हमारा एक रेसिस्टेंस लेवल था, जैसे ही मार्केट इस लेवल के ऊपर सस्टेन होगी तो उसके बाद ये जो यहाँ पे रेसिस्टेंस है ये कन्वर्ट हो चुका है अब सपोर्ट में। अब सपोर्ट का मतलब ये है कि जब भी मार्केट किसी हाई लेवल के आसपास आके इसे रीच करेगा ना, तो यहाँ पे आपको जो है अगेन से एक बाइंग प्रेशर देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो आपको ये चीज़ नोटिस करनी है कि जब भी मार्केट में कोई रेसिस्टेंस ब्रेक हो जाती है, ठीक है, ब्रेक हो जाती है, तो तब ये रेसिस्टेंस जो है कन्वर्ट हो जाती है सपोर्ट में, और इन फ्यूचर अगर मार्केट यहाँ पे अगेन से रीच करेगा तो यहाँ से आपको अगेन से एक बाइंग प्रेशर देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। और वहीं अगर दूसरी तरफ बात करते हैं, ये एक सपोर्ट बना हुआ था, जब भी मार्केट इस सपोर्ट को ब्रेक करने के बाद यहाँ पे सस्टेन होनी शुरू हो जाती है, तब क्या होता है, ये एक जो सपोर्ट बना था ये अब रेसिस्टेंस बन चुका है। दैट मीन्स कि जब भी मार्केट इन फ्यूचर नीचे से ऊपर की तरफ जब आएगा, इस रेसिस्टेंस पे रीच करेगा, तो यहाँ से आपको हमेशा एक सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से मार्केट का ये पूरा स्ट्रक्चर बना होता है। और एक रेंज, रेंज के बारे में आपको कैसे पता चलेगा, देखो आपको ना एक चीज़ और समझनी पड़ेगी कि ऑप्शन चेन में, ठीक है, ऑप्शन चेन में अगर आपको किसी भी साइड में कंजेशन देखने के लिए मिल रही है, कंजेशन का मतलब ये होता है कि आपको जो है यहाँ पे, मैं अच्छे से थोड़ा सा बना के दिखाता हूँ, रुको। ये कॉल साइड ये पुट राइटर्स होते हैं, ठीक है। अगर किसी ओआई के चार्ट में, ठीक है, एक कोई भी स्ट्राइक प्राइस यहाँ पे चल रही होगी, उस केस में अगर कॉल राइटर और पुट राइटर का जो ओआई डाटा है, ठीक है, यहाँ पे सिमिलर है, ठीक है, सिमिलर का मतलब है कि यहाँ पे 42 लाख बना हुआ है और ये भी 40 के आसपास का ही है, तो ये ऑलमोस्ट सेम है। दैट मीन्स कि यहाँ पे मार्केट एक पूरा रेंज बना रहा है, ठीक है, एक रेंज बना रहा है। अब जिस भी साइड की पोजीशंस या तो स्केयर ऑफ होंगी, ठीक है, या तो वो बिल्ड होनी शुरू हो जाएंगी। दो चीज़ें होंगी, या तो मार्केट में ये एग्जिट कर जाएगा, या तो यहाँ पे बहुत बड़ा सा ओआई बिल्ड होना शुरू हो जाएगा। तो जिस भी साइड में होगा, चाहे वो कॉल साइड में चाहे वो पुट साइड में, तो उसी तरफ मार्केट जो है एक अच्छा मूव देके जाने वाला है।
और आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए कि कॉल राइटर और पुट राइटर्स के बीच में यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है, जब ना ये इंक्रीज होने शुरू हो जाते हैं ना, मतलब कि ये बहुत बड़े हैं, यहाँ पे सपोज ये फिफ्टी लाख के आसपास बन चुका है और ये ट्वेंटी के आसपास बन चुका है, तो इस केस में ना आपका जो ओ आई है, ठीक है, कॉल साइड का, ये एक रेसिस्टेंस प्रोवाइड करता है, ठीक है, ये एक रेसिस्टेंस को प्रोवाइड करता है और पुट राइटर्स जो है यहाँ पे एक सपोर्ट को प्रोवाइड मेंशन करते हैं। मतलब ये है कि जब भी यहाँ पे कॉल राइटर्स की पोजीशंस इंक्रीज होनी शुरू हो जाती हैं तो हम, हमें ये पता है कि मार्केट जब ऊपर जा रहा होता है हमें क्या लेना होता है, हमें कॉल साइड लेनी होती है, राइट, क्योंकि मार्केट ऊपर जा रहा है। बट अगर आप ऑप्शन चेन में देखोगे, ऑप्शन चेन में अगर ये इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब ये है कि मार्केट यहाँ पे रेसिस्टेंस क्रिएट कर रही है, ये इस लेवल के आसपास जाके यहाँ पे मार्केट को नीचे लेके आने वाले हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा वाइस वर्सा चलता है। इसके बारे में अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो इसके बारे में मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि कंजेशंस जब आपको देखने के लिए मिलेंगी तो किस तरह से देखने के लिए मिलेंगी। ऑप्शन चेन में अगर कॉल राइटर और पुट राइटर के बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, इसका मतलब है कि मार्केट अब एक जोन में अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं जिसमें कि आपका जो है प्रीमियम डिके होने के चांसेस होते हैं। तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही चीज़ काम आती है, वो है आपका एक्सपीरियंस। तो ये चीज़ें आपको एक्सपीरियंस के हिसाब से आ जाएंगी। तो ये हमारा सेकंड पार्ट था जिसपे कि लोग बहुत ही कम ध्यान देते हैं। फर्स्ट पार्ट पे हमेशा हर एक का ध्यान होता है, वो होता है टेक्निकल एनालिसिस। तो टेक्निकल एनालिसिस में आपका सबसे मेन चीज़ आता है आपका सेटअप। आपका सेटअप क्या है, आप फिफ्टी मूविंग एवरेज यूज़ कर रहे हो, हंड्रेड मूविंग एवरेज यूज़ कर रहे हो, कौन सा आप सेटअप यूज़ कर रहे हो, आर एस आई कर रहे हो, तो वो आप ही डिपेंड करेगा। तो सेटअप सबसे मेन है। उसके बाद आता है आपका trendlines, ठीक है। trendlines क्या बन रहा है, कौन सा पैटर्न बन रहा है, फ्लैग एंड पोल बन रहा है, ठीक है, हेड एंड शोल्डर बन रहा है। तो ये सब चीज़ें जो है ना chart analysis के लिए हर कोई ट्राई करता है कि सर कप एंड हैंडल बन रहा है, अब सर हेड एंड शोल्डर बन रहा है, अब ये बन रहा है, वो बन रहा है। तो ये सब चीज़ें हर एक किसी को पता होती हैं, बट चार्ट को फील करना, ठीक है, चार्ट को फील करना, चार्ट के बारे में पहले से पता होना कि कहाँ पे क्या हुआ है, हिस्ट्री आपको पता होनी चाहिए, तभी आप जो है एक अच्छा टारगेट बना सकते हैं मार्केट्स में। क्योंकि आपको अगर ये नहीं पता ना कि बेसिक क्या है, कहाँ पे आपको बाय करना, कहाँ पे सेल करना। अब देखो यहाँ पे, अब फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप ये चीज़ नोटिस करो, यहाँ पे एक दो तीन, मतलब तीन बहुत बड़ी रेड कैंडल्स बनी थी। बिगिनर क्या करता है यहाँ पे, उसको लगता है कि मार्केट में एक बहुत बड़ा सेलिंग प्रेशर आ रहा है तो मार्केट काफ़ी बड़ा मूव देने वाला है यहाँ पे डाउन साइड में। बट उसे ये नहीं पता कि पिछले दिन जब यहाँ पे फाइट हो रही थी फाइट होने के बाद जब मार्केट इसके ऊपर सस्टेन हो गई है तो बच्चा यहाँ पे क्या बन गया है, एक ये एक बाइंग जोन बन चुकी है, ये एक सपोर्ट बन चुकी है। दैट मीन्स कि मार्केट जब भी इस लेवल के बीच में आएगा तो यहाँ से हमेशा क्या होने वाला है, बायर एक्टिव होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे फाइट में फाइट में सेलर बायर सेलर होता रहा तो यहाँ पे जीता कौन है, यहाँ पे जीता है हमारा बायर जीता है, ठीक है। तो इस केस में जब भी आपको इस पूरी जोन के बीच में कैंडल देखने के लिए मिलेगी या तो इस टिप के आसपास आपको हमेशा एक बाइंग देखने के लिए मिलेगी। अनदर चीज़ यह है कि अगर मार्केट इस पूरी जोन में आ गया तो यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे फिर से फाइट होने वाली है, क्योंकि बायर यहाँ पे ज़्यादा एक्टिव है और ये चाहेंगे नहीं कि मार्केट को नीचे लेके जाएं, और सेलर हमेशा चाहेगा कि मार्केट नीचे जाए तो उसको प्रॉफिट हो, बट यहाँ पे बायर हमेशा फाइट करेगा कि मार्केट यहाँ से इसके नीचे ना जाए। अगर इसके नीचे चली जाती है बाई चांस तो वो क्या होने वाला है, फिर यहाँ पे शिफ्टिंग होने वाली है बायर्स की। तो आपको यहाँ पे ये देखना है कि पिछले यहाँ पे बायर कहाँ पे बैठा हुआ है, ये पूरा बाइंग जोन है, पूरा का पूरा यहाँ पे बाइंग जोन बना हुआ है ये वाला, ठीक है, ये पूरा बाइंग जोन है, यहाँ बहुत अच्छी सपोर्ट बनी है। तो हो सकता है कि यहाँ पे फाइट करने के बाद जब मार्केट इस लेवल के आसपास रीच करे तो एक बहुत बड़ा सा पुल बैक करेगा मार्केट, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये सब चीज़ें प्लान करनी होती हैं। Now let's move to the another topic. वो टॉपिक है हमारा, यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आप हमारे चैनल पे जाओगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे दिनों की Live Stream देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। आप किसी भी दिन की Live Stream देख सकते हो, जैसे कि मैं रैंडमली यहाँ पे ये ओपन कर रहा हूँ। अब मुझे नहीं पता कि यहाँ पे मैंने किस तरह से प्रॉफिट किया, क्या बना था, बट आप देख सकते हो यहाँ पे ओके, तो ये 200 पॉइंट्स यहाँ पे हमने कैप्चर किए थे थर्टी पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ। तो इस तरह से हमारी जो है Live Stream रहती है, आप ज़रूर से हमारे साथ ज्वाइन कीजिएगा। Thank you guys, thank you so much for watching this video, और लाइक ज़रूर से करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाइएगा चैनल को ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट के लिए, और Live Stream में हमारे साथ ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा। मिलते हैं अपनी इसी तरह से नेक्स्ट वीडियोज़ में। Thank you guys, thank you so much.